दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tally with GST course के बारे में कि आखिरकार ये Tally with GST course है क्या, कितना टाइम लगता है कोर्स को कंप्लीट करने में और कौन-कौन से जो कंटेंट है इस कोर्स में ऐड किए जाते हैं, यानी कि क्या-क्या कुछ इस कोर्स में आपको सिखाया जाता है। तो दोस्तों आपने काफ़ी सारे ऐसे कोचिंग सेंटर या ऐसे कोई कंप्यूटर एजुकेशन सेंटर जहां पर टैली से रिलेटेड कोर्स करवाए जाते हैं, तो उनकी जब भी कोई एडवर्टाइजमेंट होती है तो वहां पर कुछ इस तरीके का वर्ड भी आपने जरूर देखा होगा, भी टैली फॉर जीएसटी या टैली विद जीएसटी या Tally ERP nine with GST complete course, यानी कि टैली सॉफ्टवेयर के साथ में जीएसटी का जो वर्ड है वो जरूर ऐड आपने देखा होगा। तो दोस्तों आज की इसी वीडियो में हम प्रैक्टिकली बातें सारी सीखेंगे भी Tally with GST course है क्या, टैली को जीएसटी का जो वर्ड है वो टैली सॉफ्टवेयर के साथ में क्यों ऐड किया गया है। तो दोस्तों अगर आप टैली सॉफ्टवेयर सीखने के इच्छुक हो, अकाउंटिंग फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हो, तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम ये सारी बातें आपको प्रैक्टिकली बताने वाले हैं भी अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो तो आपको टैली सीखने की शुरुआत किस तरीके से करनी चाहिए और टैली और जीएसटी में दोनों में डिफरेंस भी क्या है। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर भी जरूर कर देना जो दोस्त आपके अकाउंट सीखने के इच्छुक हैं। अगर आपने दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करिए, आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम इसी चैनल पर टैली सॉफ्टवेयर और बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं भी Tally with GST course, यानी कि अब जीएसटी को टैली सॉफ्टवेयर के साथ में क्यों ऐड किया गया है, क्या दोनों एक ही है या दोनों अलग-अलग है। तो दोस्तों अगर आपने टैली सॉफ्टवेयर का नाम सुना है, आपको इतना पता है भी टैली सॉफ्टवेयर को सीख के अकाउंटिंग का वर्क मेंटेन किया जाता है, लेकिन अभी तक आपने टैली सॉफ्टवेयर को यूज नहीं किया, यानी कि टैली सॉफ्टवेयर आपने अभी तक सीखा नहीं है। लेकिन इन फ्यूचर आपकी भी प्लानिंग है कि भी आप भी टैली सॉफ्टवेयर को सीख के अकाउंट्स के फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हो। तो दोस्तों आपको एक बात बता देता हूँ भी टैली है ये एक अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर है और जो जीएसटी का जो वर्ड है ये इसमें गवर्नमेंट के कंप्लायंस रहते हैं। दोस्तों अब अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का मतलब क्या हो गया भी जैसे आज से 20-25 साल पहले जब मार्केट में इतना कंप्यूटर का जो जोर नहीं था, तो उससे पहले जो बिजनेसमैन थे वो अपना जो बिजनेस का जो भी लेन देन था, हिसाब किताब था, वो सब का सब अपने मैनुअली खाता बहियों में मेंटेन करते थे। यानी कि आज हमने टोटल कितना गुड्स परचेज किए है, कितना सेल किया है, कितनी पेमेंट हमने मार्केट में पे करी है, कितना रिसिप्ट हुआ है हमारे पास, कितने आज हमने पैसे बैंक में जमा करवाए हैं, कितने पैसे बैंक से निकलवाए हैं, यानी कि जो भी जो बिजनेस से रिलेटेड जो हिसाब किताब है वो सारा का सारा वो अपने मैनुअल खाता बहियों में या किसी ने कोई रजिस्टर लगा रखा है तो उस पर मेंटेन करते थे। लेकिन जब से मार्केट में कंप्यूटर आया है तो साथ साथ में अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर भी मार्केट में आ गए। तो दोस्तों कोई ऐसा नहीं है भी अकाउंट्स का जो हिसाब किताब है वो केवल टैली सॉफ्टवेयर में होता है। इसके साथ साथ आपको लाखों ऐसे अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर और भी मिल जाएंगे जिसमें हम अकाउंटिंग मेंटेन कर लेते हैं।
तो दोस्तों टैली शब्द है ये काफ़ी सारे मोस्ट पॉपुलर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयरों में से एक है, क्योंकि अपने एरिया के अंदर सबसे ज़्यादा जो टैली सॉफ्टवेयर है वो अकाउंटिंग के फील्ड में डेवलप हुआ था। अब इसके साथ साथ आप वीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर और बहुत सारे आपको अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर मिल जाएंगे। तो दोस्तों अब रही बात जीएसटी की। अब जीएसटी का मतलब ये हो गया भी जो हमें गवर्नमेंट को जो रिपोर्टें देनी होती है, भी हमने इस मंथ के अंदर इतना माल हमने परचेज किया है तो इतना हमने टैक्स पे किया है, इतना हमने गुड्स सेल किया है, इतना टैक्स हमने कस्टमर से चार्ज किया है, इतना हमने टैक्स है जो गवर्नमेंट को जमा करवा दिया है, ये हमारे पूरे साल का हमने इतना परचेज किया है, इतना सेल किया है, इतना हमने टैक्स फ्री का सामान खरीदा है, टैक्स फ्री का सेल किया है, हमने ये जीएसटी का पाँच परसेंट का, जीएसटी बारह परसेंट का ये सामान इतना खरीदा है और इतना सेल किया है। यानी कि अब ये जीएसटी के अंदर जो भी हमें गवर्नमेंट को रिपोर्ट देनी होती है, हमारी जो अकाउंटिंग में से जो रिपोर्टें निकलती है सेल परचेज में से, वो हमें जीएसटी में देनी होती है। तो दोस्तों अब एक कोई ऐसा नहीं है भी कोई GST with Tally with GST का जो कोर्स है उसका आपको कोई सर्टिफिकेशन मिलेगा। तो दोस्तों इसका कोई सर्टिफिकेशन कोई स्पेशल नहीं होता है, हो सकता है कोई इंस्टीट्यूट इसका कोई सर्टिफिकेशन कोर्स दे जो है देता भी हो, लेकिन अगर आपने किसी इंस्टीट्यूट पे टैली सीखी है तो आपको टैली का एक अलग सर्टिफिकेट मिलता है। लेकिन कहीं पर आपने केवल जीएसटी कंप्लायंस ही सीखी है, यानी कि अकाउंट्स का नॉलेज आपको पहले से है, लेकिन आपने जीएसटी में नॉलेज इंक्रीज करने के लिए आपने किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन किया तो वहां से आपको जीएसटी की जो सीखने का जो सर्टिफिकेट है वो आपको मिल जाता है। तो काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट होते हैं वो Tally With GST course का एक कंबाइन बना के भी एक सर्टिफिकेट दे देते हैं, लेकिन इसका कोई ज़्यादा तुक नहीं है अगर आपको अकाउंट्स का नॉलेज प्रैक्टिकल तरीके से नहीं है तो। अगर हम बात करें दोस्तों भी कंटेंट्स की, भी हम टैली सॉफ्टवेयर में इस कोर्स में सिखाया क्या जाता है Tally With GST course में। तो दोस्तों Tally With GST course में यानी कि टैली से रिलेटेड जितने भी फीचर्स होते हैं, जैसे कि स्टार्टिंग में हमने टैली को ओपन करना है, उसके बाद में टैली सॉफ्टवेयर में कंपनी कैसे क्रिएट करी जाती है, जैसे कि हम इस, इस जो भी आपको टैली सॉफ्टवेयर में फीचर्स दिखते हैं उस फीचर्स के बारे में जानकारी देना। जैसे कंपनी में गए, कंपनी पर हम गए हैं तो कंपनी में कंपनी क्रिएट करना, उसके बाद में लेजर्स क्रिएट करना, स्टॉक आइटम क्रिएट करने, स्टॉक आइटम के ग्रुप क्रिएट करने, उनके यूनिट्स क्रिएट करने, ये आपको टैली के कोर्स में सिखाया जाता है। और जीएसटी में आपने लास्ट मंथ में कितना गुड्स परचेज किया, कितना सेल किया, कितना आपका टैक्स बन गया, वो सारा जीएसटी के अंडर में आता है। तो दोस्तों अगर आपने टैली सॉफ्टवेयर सीखा है, अगर हम बात करें जॉब की, और अगर आपने केवल और केवल टैली सॉफ्टवेयर के बारे में आपको जानकारी है, यानी कि हम इस तरह से के वाउचर में जाते हैं, हम परचेज के लिए एफ नाइन यूज़ करते हैं, सेल के लिए हम एफ एट यूज़ करते हैं, पेमेंट के लिए एफ फाइव, रिसिप्ट के लिए एफ सिक्स, यानी कि आपको कमांड सारी पता है। आपने वाउचर की एंट्री भी आपने किसी नोट्स को देख के या किसी बुक्स को देख के जरूर करी होगी।
तो लेकिन अब बात ये आती है दोस्तों भी अगर आपको क्या जब रियल बिजनेस की जब अकाउंटिंग होती है तो उस अकाउंटिंग में इस तरीके के कुछ वाउचर हमें देखने को मिलते हैं। तो क्या आप इन वाउचर को देख के आप अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यानी कि टैली सॉफ्टवेयर में इसकी एंट्री करोगे क्या? ये आप एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है जॉब पाने के लिए। दोस्तों टैली का नॉलेज रखना एक अलग फैक्टर है, अकाउंट्स का नॉलेज रखना एक अलग फैक्टर है। टैली सॉफ्टवेयर कोई भी सीख सकता है, लेकिन टैली सॉफ्टवेयर के साथ साथ अकाउंट्स का नॉलेज होना बहुत ही जरूरी है एक अच्छी जॉब लेने के लिए। तो दोस्तों अगर आपने केवल टैली सॉफ्टवेयर सीखा है तो आपको जॉब मिलना थोड़ा सा मुश्किल है। अगर आपने प्रैक्टिकल तरीके से अकाउंट्स को सीखा है, यानी कि जब रियल बिजनेस की अकाउंटिंग मेंटेन होती है, जो पेपर वर्क वहां पर होता है उस पेपर वर्क से आपने टैली सॉफ्टवेयर सीखा है, यानी कि अब इस तरीके का जो वाउचर है इसको हम परचेज वाउचर में कैसे करेंगे, पेमेंट को पेमेंट वाउचर में किस तरीके से करेंगे, पेमेंट वाउचर की पहचान कैसे होती है, Sale Voucher की पहचान क्या होती है, तो ये अगर आपको अच्छी तरीके से नॉलेज है और इन्हीं वाउचर से आपने सॉफ्टवेयर में एंट्री करना सीखा है, तब आपको जॉब है तो थोड़ा सा आसानी से मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप टैली सॉफ्टवेयर को प्रैक्टिकल तरीके से सीखना चाहते हो, बिल्कुल शुरुआत से जीरो लेवल से सीखना चाहते हो, तो आप हमारे इस चैनल पर विजिट जरूर कीजिए SMART Accounting RSNR पे। और इस पे दोस्तों आपको प्लेलिस्ट पे जाना है। यहाँ पर अगर आप जैसे प्लेलिस्ट पर हम जाएंगे तो आपको इस प्लेलिस्ट में हमारे टैली अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर और बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है जो काफ़ी सारे वीडियो मिलेंगे। दोस्तों ये सारे जो वीडियो है हमने प्रैक्टिकल बेसिस पे ही तैयार किए हुए हैं, या कि जब भी आप किसी कंपनी में अकाउंटिंग मेंटेन करने जाओगे तो वहां पर आपको स्टेप टू स्टेप किस तरीके से शुरुआत करनी है। दोस्तों अगर आप केवल टैली सॉफ्टवेयर सीखना चाहते हो तो हमारी यहाँ पर एक Tally Prime की प्लेलिस्ट बनी हुई है, इसमें काफ़ी सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। और इसमें केवल दोस्तों हमारे केवल टैली से रिलेटेड ही जो हमारे वीडियो है वो सारे अपलोड है और सारे के सारे प्रैक्टिकल बेसिस है। स्टेप टू स्टेप आपको अच्छी तरीके से जानकारी मिलेगी दोस्तों, कंपनी क्रिएट करने से लेके और लास्ट में जीएसटी रिटर्न फाइलिंग करने तक।
हेलो दोस्तों, SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल।
तो अगर आप दोस्तों जॉब आपकी लगी है लेकिन आपको वहां पर बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपको मिल रहा है, तो आपको बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की भी प्लेलिस्ट आपको यहाँ पर हमारी मिल जाएगी। इसमें भी आपको सारे वीडियो मिलेंगे और वो भी सारे स्टेप टू स्टेप है, प्रोसेस के साथ सारे वीडियो हैं। इसमें भी आपको सारी प्रैक्टिकली बातें बताएंगे। ये भी आपको कंपनी में शुरुआत किस तरीके से करनी है, किस तरीके से कंपनी क्रिएट करनी होती है, लेजर किस तरीके से करना है और स्टॉक आइटम ग्रुप है, उसके बाद में वाउचर की एंट्री किस तरीके से करनी है, ये आपको सारा स्टेप टू स्टेप हमारे बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का भी मिलेगा। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना और उन दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कर देना जो दोस्त आपके टैली और बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर सीखना चाहते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।